Hello everyone welcome to Wings ek Udaan I am Shahid Khan and Wings ek Udaan में आपका स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स जैसा कि आप जानते हैं, हम JKSSB sub inspector finance exam के लिए एक एमसीक्यू सीरीज चला रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले जीएस पोर्शन को कवर कर रहे हैं। एंड इसी एमसीक्यू सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आया हूँ, बिल्कुल एक नए टॉपिक पे एंड जिसमें हम लाइक ऑलवेज कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को डिस्कस करेंगे। तो बट उससे पहले जिन स्टूडेंट्स ने हमने पहली बार ज्वाइन किया है, उनके लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी। जेके पुलिस Sub-Inspector की जो रिक्रूटमेंट होने वाली है उसके लिए हमारे यहाँ ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों तरह से कोर्सेज अवेलेबल हैं, जहाँ पे हमारे सीनियर फैकल्टी मेंबर्स इस एग्जाम की तैयारी कराते हैं। तो अगर आपको इन कोर्सेज के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी लेनी हो तो आप दिए गए नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ एक और जानकारी, JKSSB Sub-Inspector का जो एग्जाम होने वाला है, इनफैक्ट जिसकी ये एमसीक्यू हम चला एमसीक्यू सीरीज हम चला रहे हैं, इसके लिए wingsekudaan ऐप पे एक टेस्ट सीरीज अवेलेबल है जो सिर्फ आपको मात्र टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में मिलेगी। तो आपको करना क्या होगा, wingsekudaan ऐप को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से एंड खुद को रजिस्टर करना होगा। उसके बाद आपको ये टेस्ट सीरीज, आप इस टेस्ट सीरीज को दे पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के MCQs, because already हम तीन तीन दिन हमारे तीन दिन का गैप लग गया क्योंकि बहुत ज़रूरी काम था तो अवॉइड नहीं कर सकते थे। अब फिर से हम आ गए हैं, तो आज से हम इस एमसीक्यू सीरीज को कंटिन्यू रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन से। सो डियर स्टूडेंट्स, जैसे कि आप देख रहे हैं आज के जो एमसीक्यूज हैं वो Sports पे बेस्ड होंगे एंड इसका ये पार्ट ए होगा। हो सकता है इसका पार्ट बी और पार्ट सी भी आए क्योंकि Sports बहुत बड़ी, you know it's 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 a broad topic. तो हम जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सारी एमसीक्यूज के थ्रू कवर करेंगे एंड इन Sports रिलेटेड हम डिस्कशन भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन नंबर वन से। तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन है, where did the idea of Olympic originated? Okay, तो as as you people know के ओलंपिक गेम्स जो हैं ये एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल Sports इवेंट है। तो हमें ये बताना है कि ये ओलंपिक्स का जो आइडिया है ये कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ। तो मैं आपको बता दूं इसका जो करेक्ट ऑप्शन हमारे पास है वो है ऑप्शन नंबर ए। जो ओलंपिक्स का आइडिया है ये ओरिजिनेट हुआ ग्रीस में। ओके, ग्रीस एक कंट्री है, तो वहाँ पे ये ओलंपिक्स का आइडिया ओरिजिनेट हुआ। सबसे पहले ओलंपिक्स का आइडिया वहाँ पे आया। एंड मैं आपको ये भी बता दूं कि ये सेवन सेवेंटी सिक्स में ओलंपिक्स जो है ग्रीस में स्टार्ट स्टार्ट हुए। एंड ये ओलंपिक्स होते कहाँ पे थे, मैं आपको बता दूं कि ये ओलंपिक्स जो हैं ये इलीस नाम का एक स्टेट था ग्रीस में, वहाँ पे होते थे। और जगह कौन सी थी? जगह थी ओलंपिया, जगह थी ओलंपिया, इसीलिए इन गेम्स का नाम ओलंपिक्स पड़ गया। ओके, तो इलीस जो था ये स्टेट था। एंड क्योंकि ग्रीस जो था ना, ग्रीस छोटे-छोटे सिटी स्टेट्स में बटा हुआ था। ओके, छोटे-छोटे इंडिपेंडेंट सिटी स्टेट्स होते थे, उनमें से इलीस एक था और जिनमें जगह थी ओलंपिया, वहां पे ये गेम्स होते थे। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट ऑप्शन था ए। उसके बाद अगर बाकी के तीन ऑप्शंस को हम देख लें तो थोड़ा सा रिवाइज कर सकते हैं, क्योंकि मैं हमेशा मेरी आदत है कि मैं पिछला भूलने नहीं देता हूँ। एंड हम थाईलैंड को देखें तो Thailand is part of ASEAN. ASEAN में दस कंट्रीज हैं, थाईलैंड भी उनमें एक कंट्री है। एसियान 1967 में बना। एसियान के हेडक्वार्टर जो हैं वो हैं जकार्ता, इंडोनेशिया में। ओके, इसमें दस कंट्रीज हैं। तो इसी के साथ अगर बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश जो है ये सार्क का मेंबर है। सबसे पहली बात सार्क का मेंबर है। सार्क 1985 में बनता है एंड सार्क के हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में। सार्क के आठ मेंबर्स हैं, ओके, और बांग्लादेश भी उनमें से एक है। उसके साथ साथ कनाडा की अगर बात करें तो कनाडा है हमारा जी सेवन ग्रुप का member. Okay, G seven group कब बना था? 1975 में, तब ये जी सिक्स था। लेकिन जब कनाडा ने 1976 में इसको ज्वाइन किया तो ये बन गया जी सेवन। तो इस तरह से मैंने तीन कंट्रीज के थ्रू आपको तीन ऑर्गेनाइजेशन के ओरिजिन के बारे में बता दिया, इसके कितने मेंबर्स हैं वो भी बता दिया। तो चलिए शुरू करते हैं, चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर टू पे। So who founded the International Olympic Committee? Okay, तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है ये कब, ये किसने एस्टैब्लिश की हमें ये बताना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको ये बताया कि ओलंपिक गेम्स जो हैं ये 1776 बीसी में कहाँ पे, ग्रीस में ओरिजिनेट हुआ इनका आइडिया, ग्रीस में होती थी ये पहले। ओके, ये एंशिएंट ओलंपिक गेम्स थी। ओके, एंशिएंट ओलंपिक गेम्स। लेकिन मॉडर्न ओलंपिक गेम्स जो हैं ये शुरू हुई 1896 से। ओके, पहली मॉडर्न ओलंपिक गेम जो थी, पहली मॉडर्न ओलंपिक गेम ये हुई 1896 में, ये ग्रीस में ही हुई, लेकिन कहाँ पे हुई? एथेंस में। एथेंस, ओके, ग्रीस में है। तो यहाँ पे पहली फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक गेम का हम बोल सकते हैं। जो इससे पहले 776 वाला हमने कहा वो एंशिएंट ओलंपिक गेम्स थी, लेकिन मॉडर्न ओलंपिक गेम्स यब यहाँ से स्टार्ट होती हैं। तो यहाँ पे हमें बताना है कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी किसने बनाई। तो मैं आपको बता दूं कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है ये ऑप्शन नंबर ए जो आप देख रहे हैं, बैरन कोबर्टिन। ओके, बैरन कोबर्टिन जो थे ये फ्रांस से थे और इन्होंने बनाई आईओसी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी कब? 1894 में। ओके, और इन्होंने ही कहा कि क्या होना चाहिए भाई, ओलंपिक्स गेम जो हैं ये इंटरनेशनल लेवल पे खेली जान जाएं। ओके, तो उसके लिए उन्होंने ये कमेटी बनाई और यही कमेटी जो है, यही कमेटी ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, हम ऐसे कह सकते हैं, और ये ये सारी चीज़ें मैनेज करती है ओलंपिक गेम्स के you know regarding. And मैं आपको बता दूं ओलंपिक गेम्स जो हैं ये हर चार साल के बाद होती हैं। ओके, हर चार साल के बाद ये ओलंपिक गेम्स होती हैं।
तो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या था? यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन क्यों बैरन क्यूबर्टन है, ये फ्रांस से है, हमें पता है। लेकिन बाकी के तीन ऑप्शंस को अगर आप देखेंगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि PV Sindhu, option number B जो आप देख रहे हैं, पीवी सिंधु, पीवी सिंधु को मिला है पद्म भूषण अवार्ड 2020, मैंने आपको बताया है। ओके, पद्म भूषण अवार्ड 2020। ओके, ये पद्मा अवार्ड्स कितने हैं? पद्मा अवार्ड्स तीन हैं। कौन कौन सा? पद्म विभूषण, पद्म भूषण एंड पद्मश्री। ओके, और ये हायरार्की में ही, ये सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ये थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ये फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। Okay, Padma Vibhushan, Padma Bhushan and Padma Shri. And सबसे बड़ा कौन सा है? भारत रत्न, मैंने आपको बताया है। कब बना? नाइनटीन एटी, सॉरी, 1954 में। ओके, 1954 में भारत रत्न बना। और ये अवार्ड जो है ना, ये भी 1954 में ही बने हैं। तो पीवी सिंधु को क्या मिला है? पद्म भूषण 2020। चले चलते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन पे, दूसरे ऑप्शन पे। ऑप्शन नंबर सी है शिंजो एबे। तो शिंजो एबे को क्या मिला है? शिंजो एबे को मिला है पद्म विभूषण, पद्म विभूषण, पद्म विभूषण 2021 में मिला है इनको। कब मिला है? 2021 में पद्म विभूषण मिला है। और ये ओनली फॉरेनर हैं जिनको पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया है 2020। एंड चलते हैं हमारे लास्ट के क्वेश्चन पे, अब्दुल रजाक गुरनू। ओके, अब्दुल रजाक गुरनू जो हैं, इनका मैं आपको बता दूं कि इनको मिला है 2021 में। क्या मिला है इनको 2021 में? भूल गए हो? नोबेल प्राइज किस में? लिटरेचर में। ओके, लिटरेचर में नोबेल प्राइज मिला है 2021 में अब्दुल रजाक गुरनू को। इंग्लैंड से हैं ये भाई साहब। और इसके साथ साथ अगर हम नोबेल प्राइज़ की बात आई गई है तो मैं आपको बता दूं कि नोबेल प्राइज़ बनाए गए 1895 में। 1895 में अल्फ्रेड नोबेल नाम के एक व्यक्ति थे, अल्फ्रेड नोबेल नाम के एक व्यक्ति थे जिन्होंने नोबेल प्राइज़ को एस्टैब्लिश किया 1895 में। और 1901 से ये देने शुरू हुए। पहले पांच ही कैटेगरीज में नोबेल प्राइज़ होते थे, लेकिन 1968 में क्या हुआ, जो स्वीडन बैंक है, स्वीडन बैंक ने एक और एक नोबेल प्राइज़ इंक्लूड कर लिया जो इकोनॉमिक्स में दिया जाता है। ओके, इकोनॉमिक्स में दिया जाता है। तो ये 1969 में पहली बार इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ दिया गया। ओके, इसके साथ साथ एक और जानकारी मैं आपको क्या बताऊं कि इंडियन पहले कौन थे जिनको नोबेल प्राइज़ मिला, तो मैं आपको बता दूं कि रविंद्रनाथ टैगोर थे जिनको लिटरेचर में मिला। ओके, तो लिटरेचर के साथ साथ पहले इंडियन का भी हमने जिक्र कर लिया। ये पहले इंडियन थे जिनको लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ मिला। इनफैक्ट ये पहले इंडियन थे इन जनरल भी जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से आपके ये ऑप्शंस भी क्लियर होते जा रहे हैं। तो चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री पे।
तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास है who among the following is the first women champion in Olympics okay तो मैं आपको क्या बता दूँ कि जो वुमेन्स हैं हमारी, इनके साथ पहले से इनजस्टिस होता आया है। तो ओलंपिक्स में भी इनके साथ इनजस्टिस हो रहा था कि पहले ओलंपिक्स में वुमेन्स को पार्टिसिपेट करने का राइट नहीं था। ओके पहले वुमेन्स को ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करने का राइट नहीं था, लेकिन ये यहाँ पे हमें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि पहली वुमेन चैंपियन कौन थी ओलंपिक्स में? तो मैं आपको बता दूँ कि इन ये ऑप्शन नंबर ए जो आप देख लें चरलोटे कूपर, ये हमारी पहली वुमेन ओलंपिक चैंपियन थी। ओके ओलंपिक चैंपियन थी, इन्होंने पार्टिसिपेट कब किया? 1900 में। ओके 1900 में पार्टिसिपेट किया। और ये और ये और ये ओलंपिक्स कहाँ पे हो रहे थे इस टाइम पे? ये ओलंपिक्स हो रहे थे फ्रांस में। ओके फ्रांस में हो रहे थे, पेरिस में ये ओलंपिक्स इस टाइम पे। और ये दूसरा modern Olympic you know event था। पहला कब हुआ? 1896 में। अगर चार साल के बाद हो रहा है तो 1900 में ऑब्वियसली दूसरा होगा, तो ये दूसरा था। ओके ये दूसरा जो है you know Olympic event था। तो इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये चरलोटे कूपर जो हैं ये यूके से थी, यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम कैसे बनता है? Scotland, Wales, England and Northern Ireland. मैंने आपको ये भी बताया है। ओके सो या और मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये टेनिस खेलती थी, तो ये पहली चैंपियन थी, आ, पहली वुमेन चैंपियन। ओके तो यहीं से वुमेन्स का जो एरा है ओलंपिक्स में वो स्टार्ट हो गया, वुमेन्स ने ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करना स्टार्ट कर लिया। तो बाकी के ऑप्शन को अगर हम देख लें तो बाकी के ऑप्शन में क्या देख लें, बम्बन देवी जो है हमारी, बम्बन देवी जो हैं इनको दुर्गा ऑफ इंडियन फुटबॉल भी कहा जाता है। हम ये एमसीक्यू डिस्कस कर चुके हैं। Okay Durga of Indian football, Durga of Indian football. और इसके साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि इनको रिसेंटली कौन सा अवार्ड मिला है, तो इनको रिसेंटली मिला है पद्मश्री अवार्ड। क्या मिला है? पद्मश्री अवार्ड इनको रिसेंटली मिला है। ओके, मैंने आपको ये बताया है ऑलरेडी। रोमाना सिंह के बारे में अगर बात करें तो रोमाना सिंह को मिलता है Nelson Mandela women sorry world Nelson Mandela world humanitarian award, humanitarian award, Nelson Mandela world humanitarian award 2020 जो है ये रोमाना सिंह को मिलता है। इसके साथ ही सुषमा स्वराज की अगर हम बात करें तो सुषमा स्वराज जहाँ तक हैं ये एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर थी, सॉरी ये एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर थी, इनकी डेथ हो गई है। एंड मैं आपको ये भी बता दूँ कि इनको मिलता है पद्म भूषण अवार्ड 2021 में। ओके इनकी बेटी रिसीव करती हैं, इनकी जो डॉटर हैं वो रिसीव करती हैं, क्योंकि इनका तो इनका तो you know देहांत हो चुका है, अब ये रिसीव नहीं कर सकती खुद। ओके तो ये थी आ, इस ऑब्जेक्टिव के साथ साथ और कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन जिसके हम जिससे हम थोड़ा सा रिवाइज करते रहते हैं लाइक ऑलवेज हर ऑब्जेक्टिव में। तो इसका correct option by the way जो है वो हमारे पास चर्लोटे कूपर है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास है, which of the following is motto of Olympics. Okay तो यहाँ पे हमारा डायरेक्ट एक फैक्चुअल क्वेश्चन है जिसके बारे में आपको मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप तीन ऑप्शंस दे देख रहे होंगे और दो ऑप्शंस में से इंपॉर्टेंट है, वो क्या है?
आपको मैं बता दूं सबसे पहले इसका जो आंसर है वो है C, faster higher stronger and together. ये अपडेटेड मोटो है, ओके, ये अपडेटेड मोटो है इसका ओलंपिक्स का। लेकिन ओरिजिनली ओलंपिक्स का जो मोटो था वो क्या था? ओरिजिनली ओलंपिक्स का जो मोटो था वो था स्विफ्टर हायर एंड स्ट्रॉन्गर। ये इसी क्यूबर्टन भाई साहब ने you know, आ, हम कह सकते हैं कि क्रिएट किया था, या, इसमें इंट्रोड्यूस किया था। तो पहले ये था ओरिजिनली, लेकिन ये अपडेटेड है, इसको अपडेट किया है faster higher stronger and together. Okay, this is the updated motto of Olympic Games. Okay, and ये 1921 में सबसे पहली बार इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था इसका ये मोटो। ओके, चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसका by the way C option जो है वो करेक्ट है। हाँ, अगर क्वेश्चन इस तरह से आ जाए कि initially what was the motto of, या फिर originally what was the motto of you know this Olympics, Olympic Games, तो आप ये देखेंगे। लेकिन अगर today what is the motto of, at present what is the motto of you know motto of Olympic Games, तो आप इसको टिक करेंगे। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following colour is not in the flag of Olympics? Okay, Olympic Games जो हैं, ओलंपिक्स का एक फ्लैग भी है, तो हमें बताना है इस फ्लैग में से कौन सा कलर नहीं है। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि there are five colours in Olympic flags. Okay, आपने देखा होगा कि इस तरह के रिंग्स होते हैं, कुछ इस तरह के आपको रिंग्स देखने को मिलेंगे। तो these rings are you know are of different five colours. तो हमें बताना है कि कौन सा कलर नहीं है जो इनमें से है। तो रेड भी है, ग्रीन भी है, येलो भी है, ब्लैक भी है, ब्लू भी है। तो none of the above option होगा, क्योंकि हमें बताना है कि कौन सा कलर नहीं है फ्लैग ऑफ ओलंपिक्स में। ये तो सारे कलर फ्लैग ओलंपिक्स में है, तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन एफ जो होगा वो करेक्ट होगा। अब इसके साथ ये भी मैं आपको बता दूं कि जो ओलंपिक फ्लैग्स के जो ये कलर्स हैं ना, ये माना जाता है कि ये कलर्स जितनी भी वर्ल्ड की कंट्रीज़ हैं जो ओलंपिक्स में हिस्सा लेती हैं, जो पार्ट लेती हैं ओलंपिक गेम्स में, उनके जो फ्लैग्स हैं ना, उनके फ्लैग्स में कोई ना कोई कलर इन पांच कलर्स में से होता है। इसलिए इन्होंने ओलंपिक्स का ये you know ये फ्लैग में ये ये पांच कलर्स रख दिए हैं, क्योंकि ये इनमें से हर एक कलर किसी ना किसी कंट्री के फ्लैग में है। ओके, और पहली बार इसको फ्लाउन कब किया गया था? When did was the you know when did first time the flag of the Olympics was flown? So it was flown in 1920। Okay, 1920 में इसको आ, ये बेल्जियम में इस टाइम पे ओलंपिक्स हुए थे। ओके, तो इस टाइम पे you know first time the flag of Olympics was flown. Okay, तो इसके साथ साथ हम चलते हैं हमारे सिक्स्थ क्वेश्चन पे। यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ सकता है कि कितने कलर्स हैं, आप पांच, आप याद भी रखें, red green yellow black blue. Okay, red green yellow black blue. तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Where did the thirty second है, ये डी यहाँ पे मिसिंग है, three two N D, thirty second Olympics held. तो थर्टी सेकेंड ओलंपिक्स कहाँ पे हुए? तो मैं आपको बता दूं कि थर्टी सेकेंड ओलंपिक्स जो हैं ये 2021 में हुए सबसे पहली बात, और ये टोक्यो में हुए। अब टोक्यो कहाँ पे है? जापान में है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट है। ओके, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट है कि जो थर्टी सेकेंड ओलंपिक गेम्स हैं वो टोक्यो जापान में हुई, 2021 में हुई, और कब कब से कब तक हुई? जुलाई और अगस्त में हुई। ओके, जुलाई एंड अगस्त।
July and August. अगर एग्जैक्टली कोई पूछ ले तो twenty three July to eight August. Okay, twenty third July to eight August two thousand twenty one. मैं आपको ये भी बता दूं, लेकिन ये ओलंपिक ये ओलंपिक गेम्स जो थी ये असल में इनको कहा जाता है टोक्यो 2020 ओलंपिक्स, क्योंकि ये 2020 में होने वाली थी, लेकिन ये पेंडेमिक की वजह से पोस्टपोन हो गया, 2021 में हुई, लेकिन नाम इनका यही है टोक्यो 2020 हुई तो ये 2021 में, लेकिन नाम इसका यही है। ओके, 2020 टोक्यो 2020। ओके, ये थर्टी सेकंड ओलंपिक्स गेम्स थी। ओके, जापान में हुई, टोक्यो में। तो चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। उससे पहले थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कंबोडिया क्या है। कंबोडिया एशियान का एक और मेंबर है। ओके, एशियान का एक मेंबर है। 1999 में इन्होंने you know join किया एशियान को और ये लास्ट मेंबर बने, टेंथ मेंबर बने एशियान के। ओके, तो अफगानिस्तान जो है सार्क के लास्ट मेंबर हैं, लास्ट मेंबर में लेके आ गया आपके लिए ताकि थोड़ा सा और रिवाइज हो सके। ओके, तो ये ये SAARC South Asian Association for Regional Cooperation जो काठमांडू में है, जो 1985 में बनी है, ये लास्ट मेंबर बने। कितने, कौन से मेंबर? एट्थ मेंबर बने। ओके, एट्थ मेंबर बने किसके? सार्क के। तो चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लेकिन उससे पहले एक और चीज़, जो थर्टी थर्ड ओलंपिक्स होने वाले हैं वो फ्रांस में होने वाले हैं 2024 में, ये भी आप याद रखें। ओके, तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the motto of Tokyo Olympics 2020 was, 2020 20 was. Okay, तो 2020 जो है टोक्यो में जो ओलंपिक्स हुए उसका उनका क्या है, एक स्पेसिफिक मोटो भी होता है। वो हर हर चार साल के बाद जब एक you know Olympics होते हैं तो एक स्पेसिफिक मोटो रखा जाता है, उस, उस आप ऐसा कह सकते हैं कि थीम रखी जाती है। तो वो क्या थी, तो मैं आपको बता दूं कि ऑप्शन नंबर ए जो आप देख रहे हैं, united by emotions, united by emotions जो है ये टोक्यो ओलंपिक्स 2020 ट्वेंटी का क्या था, मोटो था। 2020 ट्वेंटी का मोटो यूनाइटेड बाय इमोशंस था जो टोक्यो में हुए thirty third thirty thirty second Olympics थे। ओके, तो या this is the you know correct option. तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following game was introduced in Olympics for the first time? तो मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं कि पांच नए गेम्स इंट्रोड्यूस किए गए। ओके, पांच नए गेम्स इंट्रोड्यूस किए गए कब? इस साल जो ओलंपिक्स हुआ 2021 में, जिसको टोक्यो ओलंपिक्स 2020 कहा जाता है। तो वो पांच गेम कौन से थे? उसमें से बास्केटबॉल था, स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग था, स्केट बोर्डिंग था, सर्फिंग था। तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन पर सबसे पहले आप देखिए क्वेश्चन क्या है, which of the following game was introduced in Olympic for the first time. तो ऑल ऑफ the above option हो जानी चाहिए, ऑल ऑफ द हमारा करेक्ट आंसर है क्योंकि ये चारों हैं। ओके, तो ये चारों इंट्रोड्यूस की गई हैं पहली बार, लेकिन पूरी कितनी इंट्रोड्यूस की गई है? फाइव गेम्स। तो पांचवी कौन सी है? पांचवी हमारे पास कराटे।
Okay, karate, basketball, sports climbing, skateboarding and it surfing are the five games that have been introduced uh, first time in the Olympics, uh, uh, you know, uh, which, which were held in uh, Tokyo, uh, Japan, uh, you know, uh, July and August. तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस तरह से भी पूछ सकते हैं कि कितनी नई गेम्स या फिर कौन सी नई गेम इंट्रोड्यूस की गई है, तो हर हर एंगल से क्वेश्चन कवर होना चाहिए, हर एंगल से टॉपिक कवर होना चाहिए। तो चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर नाइन पे। Which country bagged the first gold medal in Tokyo Olympics? Okay, तो टोक्यो ओलंपिक्स में पहली कौन सी कंट्री है जिनको पहला गोल्ड मेडल मिला? तो मैं आपको बता दूं इसका जो क्वेश्चन है, इसका जो सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है, चाइना पहली कंट्री है जिसको जिसने पहला गोल्ड मेडल टोक्यो ओलंपिक्स 2021 में जीता। ओके, तो मैं आपको बता दूं कि यांग क्वैन जो थी, यांग क्वैन, चाइनीज़ नाम थोड़े बहुत डिफिकल्ट होते हैं, तो आप किसी तरह भी इसको प्रोनाउंसिएट करें। तो इन्होंने शूटिंग में जीता है। कैटेगरी पूछ ली जाती है, आप इसका ध्यान रखना कि कैटेगरी, स्पोर्ट्स कैटेगरी ज़रूर पूछी जाती है। तो आप याद रखें कि यांग क्वैन थी चाइना से, इन्होंने शूटिंग में you know पहला गोल्ड मेडल, ओलंपिक्स का पहला गोल्ड मेडल 2020-21 की ओलंपिक्स का पहला गोल्ड मेडल जीता, ये चाइना से थी। ओके, तो इसके साथ साथ एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे, एक और चीज़ ये है कि यूएसए जो है, यूएसए के पास सबसे ज़्यादा मेडल्स थे इस साल, सबसे ज़्यादा you know medals जो हैं वो यूएसए ने जीते हैं, 113 मेडल्स, 113 13 मेडल्स यूएसए ने जीते हैं। एंड इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इसमें से गोल्ड जो थे 39 थे। Okay, 39 gold medals and total 113 medals. Okay, तो इसका ऑप्शन तो ये है करेक्ट, लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि ये भी ज़रूरी है। एंड तीसरा तो आपको पता है सी ऑप्शन के, सी ऑप्शन क्या है, जो 2022 के 2024 के ओलंपिक्स होने वाले हैं, ये पेरिस में होने वाले हैं। पेरिस से एक और चीज़ याद आ रही होगी आपको, पेरिस में क्या है, यूनेस्को के हेडक्वार्टर्स हैं। यूनेस्को कब बना था? 1945 में बना था। इसके हेडक्वार्टर भी पेरिस फ्रांस में है। ओके, तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हमने डिस्कस की हैं, तो उसके लिए थोड़ा सा रिवाइज मुझे जहां मौका मिलता है मैं रिवाइज करने की कोशिश करता हूं, क्योंकि चीज़ें ऐसी हैं कि आ, भूल सकती हैं, नॉर्मल है भूलना चीज़ों को, लेकिन भूलना नहीं है आ, क्योंकि एसएसबी इस बात को नहीं मानेगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। Which Indian won gold medal in Tokyo Olympics? This is I think the most important question from the perspective of Olympics, you know as far as India is concern. तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर ए है, नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा जो हैं इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है इंडिया की तरफ से ओलंपिक्स 2021 में, जो टोक्यो में हुए, जो थर्टी सेकेंड ओलंपिक्स थे। ओके, तो इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि नीरज चोपड़ा में किसने जीता, तो उन्होंने जेवलिन, जेवलिन में जीता। ओके, जेवलिन थ्रो करते हैं ना, वो स्टिक सी होती है तो उसको थ्रो करते हैं, तो उसी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। आ, तो ये नीरज चोपड़ा हैं, ओके, इनको गोल्ड मेडल मिला। और ये, ये this is the he is the he is the only Indian who who won gold medal in 2020 21 Tokyo Olympics. Okay, तो इसके साथ साथ एक और जानकारी आपके लिए, एक और जानकारी ये है कि रवि कुमार धारिया और मीराबाई चानू जो हैं, इन दोनों ने सिल्वर मेडल जीता है। इन दोनों ने सिल्वर मेडल जीता है। ओके, सिल्वर मेडल जीता है। एंड मैं आपको बता दूँ कि इसमें से जो रवि कुमार दहिया हैं, रवि कुमार दहिया या धया जैसे भी आप पढ़ें, रवि कुमार दहिया जो हैं, इन्होंने जीता है रेसलिंग में। इन्होंने जीता है रेसलिंग में। कैटेगरी जरूर याद रखें आप। ओके, एंड मीराबाई चानू जो है, इन्होंने किसमें जीता है? मीराबाई चानू ने जीता है, किसमें जीता है? इन्होंने जीता है वेट लिफ्टिंग में। ओके, वेट लिफ्टिंग में, वेट लिफ्टिंग में इन्होंने जीता है सिल्वर मेडल। और इसके साथ साथ एक और जानकारी, पीवी सिंधु आई हैं तो पीवी सिंधु को भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल। आपको सबको पता है ये बैडमिंटन खेलती हैं, तो ये आपको पता ही है। तो बैडमिंटन ने इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है टोक्यो ओलंपिक्स 2020-21 में। तो चार विनर के नाम मैंने आपको यहीं बता दिए। ओके, टोटल सात विनर्स हैं, आगे उनके भी नाम आ जाएँगे, नो प्रॉब्लम। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में। बाय the way इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर ए है, नीरज चोपड़ा गोल्ड मेडल जीता है जिन्होंने। चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 11 पे। Who among the following was the flag bearer from the from India in Tokyo Olympics? Okay, Tokyo Tokyo Olympics में इंडिया का फ्लैग किसने पकड़ा था? ओके, तो हमें ये बताना है। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर सी है। Both Mary Kom and Manpreet Singh, they actually were the flag bearers from India in Tokyo Olympics. लेकिन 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 ये ओपनिंग सेरेमनी में थे। ओपनिंग सेरेमनी जो थी, ओके, उसमें फ्लैग बेरियर्स थे। मैरी कॉम बॉक्सर हैं, इंडिया से हैं, एंड मनप्रीत सिंह जो है हॉकी टीम के कैप्टन हैं। ओके, हॉकी टीम के कैप्टन है। हॉकी टीम ने भी जीता है एक मेडल, आगे चल के ये भी डिस्कस करेंगे। लेकिन ओपनिंग सेरेमनी के जो फ्लैग बैरियर्स थे वो ये दोनों थे, तो आप इसको याद रखें। तो इसके साथ साथ एक और जानकारी, क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग फ्लैग बैरियर्स कौन थे? ओके, क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग बैरियर जो थे वो थे Bajrang Punia. Okay, one second one second, Bajrang Punia, Bajrang Punia जो थे ये क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग बैरियर थे, क्लोजिंग सेरेमनी। ओके, ये दो जो थे ये ओपनिंग सेरेमनी के थे। ओके, तो इसमें आप थोड़ा सा डिफरेंस याद रखिएगा। बजरंग पूनिया रेसलर हैं। ओके, बजरंग पूनिया जो हैं ये रेसलर हैं। और चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो क्वेश्चन नंबर टू ट्वेल्व हमारे पास है, who among the following has become the first trans athlete to compete in Olympics. Okay, तो देखो किस तरह से वर्ल्ड जो है इवॉल्व हो रहा है, वर्ल्ड जो है उसमें सारे, अ, जितने भी, अ, लोग हैं उनको राइट्स मिल रहे हैं। तो सबसे पहले, अ, मैन, जो मैन थे वो खेलते थे ओलंपिक्स में, उसके बाद वुमेन्स आ गई। अब trans, uh, you know, uh, you know, trans, uh, human beings जो हैं वो भी आ रही हैं। आपको समझ आ रहा होगा, अगर नहीं समझ आता ट्रांस एथलीट क्या होता है तो आप गूगल पे कर लेना कि ट्रांस एथलीट क्या होता है। तो ये पहले ट्रांस एथलीट कौन थे जिन्होंने ओलंपिक्स में कम्पीट किया, तो मैं आपको बता दूं ऑप्शन नंबर, आ, जो आप यहाँ पे ए देख रहे हैं ये करेक्ट ऑप्शन हमारे पास Laurel Hubbard. Okay, Laurel Hubbard जो हैं न्यूजीलैंड से हैं ये। इन ये पहले ट्रांस you know athlete हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है, कंपीट किया है। किसमें कंपीट किया है? ओलंपिक्स में। एंड मैं आपको बता दूं कि किस कैटेगरी से हैं, तो ये वेट लिफ्टिंग कैटेगरी से हैं, सॉरी वेट लिफ्टिंग कैटेगरी से हैं ये। ओके, सो इसके साथ साथ एक और जानकारी, थोड़ा सा रिवीजन, तो वो क्या है, विनोबा भावे कौन है? विनोबा भावे की जब हम बात करते हैं तो विनोबा भावे ने रैमसा, रैमन मैग्सेसे अवार्ड, पहले इंडियन थे जिनको रैमन मैग्सेसे अवार्ड मिला। ओके, रैमन मैग्सेसे अवार्ड पहले इंडियन कौन थे? विनोबा भावे, जिनको रैमन मैग्सेसे अवार्ड मिला है। एंड दूसरी बात मैं आपको ये भी बता दूं कि जो हमारे पास शेख मुजीबुर रहमान है, शेख मुजीबुर रहमान को क्या मिला है? शेख मुजीबुर रहमान को मिला है Indira Gandhi peace prize, peace prize 2021। Okay, 2021 Indira Gandhi peace prize जो है ये किसको मिला है? शेख मुजीबुर रहमान को। इनको फादर ऑफ बांग्लादेश भी कहते हैं, मैंने आपको ये भी बताया, फादर ऑफ बांग्लादेश। ओके, तो और तीन चीज़ें हमने देख ली यहाँ पे। एक तो ये हमने देखा कि पहली ट्रांस एथलीट कौन है, उसके साथ हमने बाकी दो ऑप्शन को रिवाइज कर लिया। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लेकिन थोड़ा सा मैं आपको रैमन मैग्सेसे अवार्ड के बारे में बता दूं, थोड़ा इंपॉर्टेंट अवार्ड है इसलिए, अ, बता देता हूं। तो ये 1957 में बना, थोड़ा सा रिवाइज हो गया, हो जाएगा हमारा। 1957 में बना, फिलीपींस से एक थे जिनका नाम, अ, you know Ramon Magsaysay था, उनके अवार्ड, उनके नाम पे ये इंपॉर्टेंट है ये अवार्ड, उनके नाम पे फेमस है ये अवार्ड। एंड ये थर्टी फर्स्ट अगस्त को हर साल दिया जाता है, ये भी मैंने आपको बताया। और इसके साथ साथ एक और इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि इसको नोबेल प्राइज ऑफ एशिया भी कहते हैं। Nobel prize of Asia. Okay, Nobel prize मैंने किसी जगह लिख दिया होगा लास्ट के लेक्चर्स में, तो आप उसमें कंफ्यूज नहीं होगा, पी आर आई सी जल्दी में हो गया होगा, तो ये P R I Z E है नोबेल प्राइज। ओके, तो आ, ये रैमन मैग्सेसे नोबेल प्राइज जो है 1957 में बना, इसको एशिया नोबेल प्राइज भी कहते हैं। एंड विनोबा भावे पहले इंडियन थे जिनको ये मिला, थर्टी फर्स्ट अगस्त को पहली बार दिया जाता है, फिलीपींस में प्रेसिडेंट के नाम पे है। ओके, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन रिकैप करने के लिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। How many bronze medals did India won in Tokyo Olympics? Okay, Tokyo, Tokyo Olympics में कितने ब्रॉन्ज मेडल्स इंडिया ने जीते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि टोक्यो ओलंपिक्स में इंडिया ने जीते हैं 4 ब्रॉन्ज मेडल्स। तो हमारे पास पहला ऑप्शन जो है option number A is the correct one. Okay, India has won 4 bronze medals in Tokyo Olympics 2021। तो मैं आपको ये भी बता दूँ कि इनमें से कौन-कौन है। तो एक मैं आपको बता चुका हूँ, पीवी सिंधु, पीवी सिंधु बैडमिंटन में, ओके, बैडमिंटन में PV Sindhu, you know Lovlina इनका नाम है, लवलीना बोरगोहेन, इन्होंने भी जीता है। और किसमें जीता है? वुमेन बॉक्सिंग में, वुमेन बॉक्सिंग में, you know L O V L I N A B O R G O H A I N, Borgohain, okay, Lovlina Borgohain, इन्होंने वुमेन बॉक्सिंग में जीता है। और इसके साथ साथ इंडियन हॉकी टीम जो है, इंडियन हॉकी टीम ने भी जीता है ब्रॉन्ज मेडल, ओके, मनप्रीत सिंह जिसके कैप्टन हैं। और मैं आपको बता दूँ कि इन्होंने 41 इयर्स के बाद मेडल जीता है, ओके। तो it's an important I would say victory for India and as a Indian we must be proud you know for that. And इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि चार तो ब्रॉन्ज मेडल हैं, अब यहाँ पे कितने हो गए? पीवी सिंधु, लवलीना बोरगोहेन और इंडियन हॉकी टीम, ओके। लेकिन इसके साथ एक और है। सो हमारे फोर्थ जो हैं bronze medal winner in Tokyo Olympics 2021 वो हैं बजरंग पूनिया, ओके, बजरंग पूनिया। बजरंग पूनिया के बारे में ऑलरेडी मैं आपको एक चीज़ बता चुका हूँ, क्लोजिंग सेरेमनी की फ्लैग बेयरर थे ये, ओके, क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग बेयरर थे बजरंग पूनिया, ओके। सो बजरंग पूनिया ने किसमें मेडल जीता है? तो बजरंग पूनिया ने मेडल जीता है रेसलिंग में, ओके, इंडियन रेसलर हैं ये। तो टोटल मैं आपको बता देता हूँ पूरी टैली, मेडल टैली जो है इंडिया की, इंडिया ने चार ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, चार ब्रॉन्ज मेडल, ब्रॉन्ज मेडल चार, दो silver medal and one gold medal. तो टोटल मेडल्स अगर पूछा जाए तो कितने हैं? Four two six one seven, total seven medals India ने जीते हैं, इसमें से एक गोल्ड, दो सिल्वर, चार ब्रॉन्ज, चार ब्रॉन्ज, ओके। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 14 हमारे पास है, who among the following has who among the following has become the first Indian gymnastics coach in Olympics. तो जिम्नास्टिक कोच ओलंपिक्स में पहले इंडियन कौन बने हैं? तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर आप ए देख रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए जो है दीपक काबरा, दीपक काबरा पहले जिम्नास्टिक्स कोच बने हैं ओलंपिक्स में, ओके, पहले इंडियन जिम्नास्टिक कोच बने हैं, first Indian gymnastic coach, first Indian and first world हमारे पास ऑलरेडी एक टॉपिक है, वहां पे हम भी हम बहुत सारी चीजें डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे ये ओलंपिक्स से रिलेटेड है और स्पोर्ट्स के रिलेटेड है, तो यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं दीपक काबरा पहले Indian gymnastic coach in Olympics, okay. इसके साथ साथ बाकी के तीन ऑप्शन को भी छोड़ेंगे नहीं, ओलंपिक्स के रिलेटेड और भी जितनी जानकारी है सारी बटोरने की कोशिश करेंगे। तो ए आर रहमान की जहां तक हम बात करते हैं तो ए आर रहमान ने क्या किया है, Olympic cheer song, Indian Olympic cheer song, okay, Indian Olympic cheer song जो है वो गाया है ए आर रहमान ने, और कौन सा है वो? हिंदुस्तानी वे। ओके, ये सॉन्ग का नाम है हिंदुस्तानी वे। आज आप गूगल करके सुनिएगा इसको। ओके, तो ये थी ये इंफॉर्मेशन। ऑप्शन नंबर सी की तरफ चलें तो ऑप्शन नंबर सी में हम ये देखेंगे कि जो अशोक कुमार हैं, तो अशोक कुमार जो हैं इंडियन रेफरी हैं, पहले इंडियन रेफरी हैं, first Indian referee, first Indian referee in Olympics. Okay, Ashok Kumar, first Indian gymnastic coach Deepak Kabra. Okay, इसके साथ साथ एक और जानकारी, मोहित चौहान की बात करें तो बहुत आ, अच्छे सिंगर हैं मोहित चौहान। तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने ओलंपिक थीम सॉन्ग गाया है, Indian Olympic theme, theme song, Indian Olympic theme song, India की तरफ से थीम सॉन्ग जो है ओलंपिक्स का वो गाया है किसने? मोहित चौहान ने। और इसका नाम है सॉन्ग का लक्ष्य है तुम्हारे सामने, लक्ष्य है तेरे सामने, लक्ष्य है तेरे सामने। ओके, लक्ष्य है तेरे सामने। एसएसबी को हम you know under estimate नहीं कर सकते, कोई भी क्वेश्चन पूछ सकती है, तो हम भी you know अपनी तरह से फुल्ली लोडेड रहेंगे। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 14 था। क्वेश्चन नंबर 15 पे चलते हैं हम। लास्ट क्वेश्चन है आज का, which country has banned by inter which country was banned by International Weight Lifting Federation from lifting weights in Tokyo Olympics. तो इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन जो है इसके द्वारा वेट लिफ्टिंग में एक कंट्री को बैन कर दिया गया है टोक्यो ओलंपिक्स 2021 के लिए। तो वो कौन सी कंट्री थी, तो मैं आपको बता दूं वो रोमानिया थी। रोमानिया को बैन कर दिया गया है by international weight lifting federation के द्वारा। ओके, तो ये इसका करेक्ट आंसर था। अब बाकी के तीन ऑप्शन को देख लें हम। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि सबसे ज़्यादा मेडल किसको है, यूएसए को। हमें सबको पता है कितने मेडल्स हैं, मैंने आपको बताया है 113 मेडल्स। ओके, उसके साथ साथ अगर मैं चाइना की बात करूँ तो चाइना में क्या है, चाइना के पहले, पहले गोल्ड मेडल, चाइना से पहली गोल्ड मेडल विनर थी टोक्यो ओलंपिक्स 2021 में। ओके, एंड पहला गोल्ड मेडल चाइना के द्वारा जीता गया। और जापान की अगर मैं बात करूं आपको तो यहाँ पे मैं एक और चीज़ आपके लिए लेके आया हूं कि अगर हम इन कंट्रीज़ को क्या करते हैं, हम तीन इन कंट्रीज़ तीन को सीक्वेंस में रखते हैं तो यूएसए ने you know he top performer है ओलंपिक्स 2021 की, उसके बाद चाइना है और उसके बाद जापान है। Okay, these are the three top performers of Tokyo Olympics 2021। और सबसे पहले इनमें कौन है, यूएसए। एंड you know इसके साथ साथ एक और जानकारी आपके लिए कि जो इंडिया है, इंडिया की रैंक है forty eighth। India has secured forty eighth rank in Tokyo Olympics 2020-21। अब इसके साथ अब मैं आपको बताता हूं कि टोक्यो जो ओलंपिक्स है ना, ओलंपिक्स के दो सेगमेंट्स हैं। ओके, एक तो हो गया समर ओलंपिक्स। ओके, ये थोड़ा सा आपको मैं बताना चाहता हूं, ओलंपिक्स की जब हम बात करते हैं तो हमारे पास पहले आता है समर ओलंपिक्स फिर आता है विंटर ओलंपिक्स। ओके, तो ये हो गए दो तरह के। अब क्या होता है, होते ये चार साल के बाद ही है। ओके, एंड दूसरी बात मैं आपको ये बताता हूँ कि एक और चीज़ आपको देखने को मिलेगी, पैरा ओलंपिक्स। पैरा ओलंपिक्स जब ये चीज़ आ जाए तो ये है किसके लिए, जो डिफरेंटली एबल्ड लोग हैं। ओके, डिफरेंटली एबल्ड लोग जो हैं वो ओलंपिक्स में पार्ट लेते हैं, तो उनका एक you know Olympics के साथ ही ये पैरा ओलंपिक्स भी होता है, लेकिन ये डिफरेंटली एबल्ड लोगों के लिए है। इसमें डिफरेंटली एबल्ड लोग you know participate करते हैं। एंड uh, जो मैं आपको बता मैंने आप मैंने आपको पहले बताया कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है ये डील करती है ओलंपिक्स के साथ। Okay, and international para Olympic committee IPC ये डील करती है you know para Olympic games के साथ। ओके, तो ये दो कमेटीज़ हैं, ये दो different you know different games नहीं हम कह सकते कि, लेकिन डिफरेंट लोग जो हैं इन दो you know games में हम कह सकते हैं कि पार्टिसिपेट करते हैं, लेते हैं, पार्टिसिपेशन लेते हैं। एक तो है पैरा ओलंपिक्स, एक दूसरा है ओलंपिक्स। ओलंपिक्स में पैरा ओलंपिक्स में क्या है, डिफरेंटली एबल्ड लोग पार्ट लेते हैं, और ओलंपिक्स में जो बाकी you know physically fit लोग हैं वो पार्ट लेते हैं। एंड लेकिन ये होता साथ ही में है, एक ही जगह होता है, तो ऐसा नहीं है कि वो अलग अलग गेम्स हैं, हाँ पार्टिसिपेंट्स अलग हैं। Uh, तो this was all about you know today's lecture, and we'll meet in next lecture uh, with some new interesting uh, MCQs uh, on sports. And तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। आप uh, ऐसा ही पढ़ते रहें, ऐसे ही जुड़े रहें हमारे साथ, और आपके कमेंट्स देख के बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। Thank you so much for all the you know all the wishes and सारी दुआओं के लिए। आप ऐसा ही कमेंट करते रहें, हम आपके साथ ऐसा ही बने रहेंगे। एंड ऐसा ही एग्जाम आने तक हम एज I told you के जी के पोर्शन को चाट चुके होंगे। This is this is my word to you people. So आप बस दुआ करें कि सेहत रहे। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care and पढ़ते रहें।